इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है. हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते. किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले. अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी वो मेरे एक oral solution बच्चों को दी जाने वाला दवा है जिससे मिचली आना और उल्टी का इलाज करने में मदद मिलती है इसे मुख्य रूप से सरजरी, कीमो थेरपी, रेडियो थेरपी और पेट, आन्थ इंफेक्शन से संबंधित मिचली आना और उल्टी का इलाज करने के लिए दिया जाता है यह उल्टी का इलाज करने में भी मदद करता है जो पेंकिलर जैसी दवाओं के साइड इफेक्ट के कारण होती है वो मिरे एक ओरल सोल्यूशन भूजन से पहले या बाद में दिया जा सकता है कीमोथेरपी के कारण होने वाले उल्टी को नियंतरित करने के लिए यह दवा अपने बच्चे को प्रोसीजर से 30 मिनिट पहले दें रेडियोथेरपी सेशन से 1-2 घंटे पहले और सरजरी से 1 घंटे बाद इसे अपने बच्चे को दें तकी इन प्रोसीजर के बाद उल्टी से बचाव हो सके यदि आपका बच्चा सेवन के 30 मिनिट के भीतर दवा उगल देता है तो अपने बच्चे को शांत करें और खुराक को दोबारा दें अगर अगली खुराक का समय हो गया है तो डबल डोज ना लें वो मिरेक ओरल सोलीशन से कुछ अस्थाई साइड इफेक्ट हो सकते हैं जैसे सिरदर्द, कब्ज, डायरिया, यानि की दस्थ और थकान आमतोर पर ये साइड इफेक्ट आपके बच्चे के शरीर के दवा के प्रती अनुकूलित होते ही कम हो जाते हैं यदि ये दुश प्रभाव बने रहते हैं या इससे आपको परेशानी होने लगी है तो तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें दर्द निवारक, एंटी बाउटे किया, डिप्रेशन की दवाओं सहेत आपके बच्चे द्वारा ली जाने वाली सभी दवाओं के बारे में अपने डॉक्टर को बताएं यदि आपके बच्चे को लिवर की समस्या, किड्नी की खराबी, गेस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रेक्ट में ब्लॉकेज, हिर्दै से जुड़ी समस्या या किसी दवा या उसके इंग्रीडियन्ट या किसी फूड प्रोड़क्ट से अलजी है तो डॉक्टर को बताएं यह जानकारी खुराक में बदलाव और आपके बच्चे के समग्र इलाज की योजना बनाने के लिए बहुत महत्वपूर्ण है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद